So hey guys, welcome back to another video. And आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको demon slayer के सीज़न 4 की सेकंड फाइट बताने वाला हूँ, जो कि है डोमा और शिनोबू के बीच में। अगले ही सीन में दोस्तों देखा जाता है कि जो है ना उसका आशी भी रहा है वो भी यहाँ पर जिस स्पॉट पर अटैक हो रहा था वहाँ पर पहुंच जाता है एंड बीस ब्रीथिंग का यूज़ करके सारे डीमंस को मार करके हाशिरास की मदद करने लगता है। यहाँ पर से गेन्ना को भी दिखाया जाता है और गेन्ना बोलता है कि पता नहीं मैं कहाँ पर उस, यानी कि उसे समझ में नहीं आता कि वो किस जगह पर है। यहाँ पर अगले सीन में ज़ेनित्सु को भी दिखाया जाता है और वो बोलता है कि मैंने को सुनाई दिया और मुजान हमारे पास में हो सकता है। देन वो कहता है कि मैं कभी भी मुजान को माफ़ नहीं करने वाला। देन उसके बाद में दोस्तों शिनोबू को भी दिखाया जाता है, वो किसी जगह पर पहुंच गई थी, उसे खून की स्मेल आ रही थी और वो खुद से पूछ रही थी मैं कहाँ पर हूँ। देन उसने एक दीवार के पार देखा तो उसे अपर रैंक, जी हाँ दोस्तों अपर रैंक 2 दिखा। उसे देखा डोमा के आसपास बहुत सारे लोग घायल पड़े हैं जो कि शायद उसी ने मारे थे। डोमा उसकी तरफ देख के बोलता है लड़की तुम यहाँ पर आ चुकी हो। देन उसके बाद में वो शिनोबू से बोलता है कि तुम बहुत ही जवान और खाने में स्वादिष्ट भी लगती हो। उसके बाद डोमा कहता है कि ये बहुत ही अच्छी रात है, मेरा नाम है डोमा, तुमसे मिलकर मुझे बहुत ही अच्छा लगा। उसके बाद शिनोबू अपने मन में सोचती है कि एक डीमन होकर के भी ये स्माइल करके इतनी तमीज से मुझसे कैसे बात कर रहा है। उसके बाद दोस्तों डोमा के आसपास जो इतने सारे लोग घायल पड़े थे उनमें से एक उठ करके लड़की पूछती है कि मेरी मदद करो। उसके बाद डोमा बोलता है कि हम अभी बात कर रहे हैं, बीच में मत बोलो। उसके बाद डोमा को थोड़ा सा गुस्सा आ जाता है एंड वो उस लड़की पर हमला कर देता है। एंड तभी क्या होता है ना कि शिनोबू उस लड़की को कुछ ही सेकंड्स के अंदर बचा लेती है। उस लड़की को बचाने के बाद शिनोबू उस लड़की से पूछती है कि क्या तुम ठीक तो हो, तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं। उसके बाद दोस्तों डोमा बोलता है कि इससे तुम बाद में बात कर लेना, फिलहाल के लिए उसे वहां पर ही छोड़ दो। उसके बाद दोस्तों डोमा कहता है कि मेरा काम जो लोग मुझे वर्शिप करते हैं उन्हें खुश रखना है एंड इस लड़की को मैं बिना कोई सबूत छोड़े मारने वाला हूँ। उसके बाद शिनोबू बोलती है कि तुम सभी को खुश करोगे, तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया है क्या? वो तुम ही थे जिसने मेरी बहन को मारा था? उसके बाद डोमा बोलता है कि फ्लैश और ब्लड ये मुझे वर्शिप करने वाले लोगों की फीलिंग्स हैं। फिर शिनोबू बोलती है कि तुम ये सब बोल के मेरा दिमाग खराब कर रहे हो, ऐसा हो ही नहीं सकता कि तुम्हारा दिमाग खराब नहीं है। उसके बाद डोमा बोलता है कि हम दोनों अभी तो मिले हैं और तुम मुझसे अभी से इतनी गुस्से से बात कर रही हो, मुझे लगता है कि कोई ऐसी बात है जो तुम्हें परेशान कर रही है, कितना बुरा है। उसके बाद दोस्तों शिनोबू बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और वो बोलती है कि मुझे कोई चीज़ परेशान कर रही है, तुमने मेरी बहन को मारा था। उसके बाद डोमा बोलता है कि क्या तुम उस लड़की की बात कर रही हो जो कि पहले फ्लावर ब्रीथिंग का यूज़ करती थी? वो लड़की तो बहुत ही प्यारी थी, मैं उसे खाने वाला था, लेकिन जैसे ही मैं उसे मार रहा था वहाँ पर सूरज आ गया, इसलिए मैं उसे नहीं खा पाया, मैंने उसे मार डाला। के बाद तुरंत शिनोबू अपने पॉइजन वाले वेपन से डोमा पर हमला कर देती है, जिसका डोमा पर कोई खास असर नहीं होता। हमला करने के बाद शिनोबू बोलती है कि मुझे पता नहीं कि इस वेपन का जो पॉइजन है वो एक अपर रैंक डीमन पर काम करेगा या फिर नहीं। नहीं। उसके बाद डोमा खड़े हो जाता है, मुस्कुराकर कहता है शिनोबू से कि मुझे माफ़ करना, मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हारे पॉइजन का मुझ पर बिल्कुल भी असर नहीं हुआ है। उसके बाद डोमा बोलता है कि तुम्हारी जो ब्लेड है उसका साउंड मुझे बहुत ही ज़्यादा यूनिक लगा, क्या वो जगह है जहाँ पर तुम अपने पॉइजन का यूज़ करती हो?
फिर से डोमा बोलता है कि तुम्हें ऐसा लगता है कि इन सब का मुझ पर कोई असर भी होगा? मुझे ये सब देख करके बहुत ही मज़ा भी आ रहा है। तुम्हारे पॉइजन वाले अटैक्स मुझे बहुत ही बढ़िया लगे। उसके बाद शिनोबू बोलती है कि मुझे ऐसा लगा नहीं था कि तुम ये बोलने वाले हो, लेकिन ये ठीक है। उसके बाद डोमा फिर से मुस्कुरा करके कहता है कि अटैक्स बहुत ही यूनिक और बढ़िया थे, लेकिन ये काम नहीं कहीं। उसके बाद डोमा शिनोबू से बोलता है कि तुम्हें तो बड़े पसीना आ रहे हैं, क्या तुम्हें सांस लेने में कोई दिक्कत हो रही है? उसके बाद शिनोबू अपने मन में सोचती है कि जो अटैक्स हैं बिल्कुल भी इफेक्टिव नहीं हो रहे हैं। बाद डोमा शिनोबू से बोलता है कि तुम कितनी बार अपनी ब्लेड के अंदर पॉइजन का यूज कर सकती हो। उसके बाद शिनोबू सोचती है कि यही है एक स्ट्रेंथ अपर रैंक डीमन की, मेरा पॉइजन बिल्कुल भी इस पर काम नहीं कर रहा है। उसके बाद शिनोबू अनचेक ब्रीथिंग का यूज करके एक पावरफुल अटैक करती है एंड इस बार ये जो अटैक था ये डोमा पर काम कर जाता है। उसके बाद डोमा बहुत ज्यादा दूर गिर जाता है और बोलता है कि शायद तुम सबसे ज्यादा तेज हाशिरा हो जो मैंने देखी है, तुम सच में बहुत ही ज्यादा फास्ट हो। उसके बाद डोमा फिर से बोलता है कि नहीं यार, शायद तुम इतनी ज़्यादा भी तेज नहीं हो, अगर तुम इतनी तेज होती तो शायद मुझे कुछ होता और तुम्हें पॉइजन का यूज़ ना करके मेरा सर काटना चाहिए। उसके बाद डोमा बोलता है कि मुझे माफ़ करना, मेरे अटैक से शायद तुम्हें बहुत ही ज़्यादा तकलीफ हो रही है। उसके बाद शिनोबू खड़ी हो जाती है। डोमा बोलता है कि क्या तुम अभी भी खड़ी हो सकती हो? शिनोबू बोलती है कि क्या तुम सच में इंसान भी हो? उसके बाद दोस्तों डोमा बोलता है कि मैंने तुम पर इतना खतरनाक वार करा था और तुम अभी भी जिंदा हो। उसके बाद डोमा बोलता है कि मैंने तुम्हारे इतने सारे बॉडी पार्ट पर इतना तगड़ा हमला करा है, तुम्हारा बहुत ज्यादा खून बह रहा है। उसके बाद शिनोबू फिर से खड़ी हो जाती है और इंसेक्ट ब्रीथिंग फॉर्म का वापस से यूज कर और सोचती है कि अगर मैंने इसकी गर्दन पर पॉइजन डाल दिया तो शायद मैं जीत सकती हूँ। उसके बाद शिनोबू एक बहुत ही ज्यादा खतरनाक अटैक डोमा पर कर देती है। उसके बाद दोस्तों डोमा को विश्वास नहीं होता क्योंकि शिनोबू के जो अटैक्स थे वो सभी डायरेक्शन से उसकी तरफ आ रहे थे और डोमा शिनोबू के अगले अटैक को प्रेडिक्ट नहीं कर पाता और शिनोबू उसके सामने से आकर के बहुत ही खतरनाक हमला डोमा पर कर देती है। फिर भी शिनोबू डोमा का सर नहीं काट पाता और अटैक करते वक्त सोचती है कि अगर हम एक डीमन को मार देते हैं तो हम बहुत से लोगों की जान बचा सकते हैं और अगर एक अपर रैंक किजुकी को मार देते हैं तो, तो और भी ज्यादा लोगों की हम मदद कर सकते हैं। दोस्तों डोमा पर इस अटैक का बहुत ही तगड़ा सा असर पड़ा था लेकिन उसका सर नहीं कटा। अटैक करते वक्त शिनोबू सोचती है कि ये इस बारे में नहीं है कि हम लोग कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं, ऐसी बहुत सी चीजें हैं जो हमें अभी भी करनी है। इस अटैक के बाद दोस्तों डोमा फिर से मुस्कुराता है। शिनोबू वापस से सोचती है कि इस पर मेरे पॉइजन का बिल्कुल भी असर क्यों नहीं हो रहा है। शिनोबू को डोमा की इतनी तगड़ी स्ट्रेंथ देखकर विश्वास ही नहीं हो रहा था। डोमा देखते ही देखते शिनोबू पर बहुत ही ज्यादा खतरनाक हमला कर देता है और शिनोबू को पता भी नहीं चलता। उसके बाद अगले सीन में दिखाया जाता है कि गियू तोमियोका और तानजीरो कहीं पर जा रहे होते हैं हाशिरास की मदद करने। गियू तोमियोका तानजीरो से कहता है कि किसी भी वक्त हमले के लिए तैयार रहना, मुझे और भी बहुत सारे लोगों की मदद करनी होगी और मुजान को मारना होगा। कि ठीक बाद दोस्तों गियू तोमियोका का जो मैसेंजर क्रो होता है वो उसके ऊपर आकर कहता है कि शिनोबू ने एक अपर रैंक किजुकी से फाइट करी और वो मारी गई और शिनोबू कोचो मारी जा चुकी है और गियू तोमियोका और तानजीरो घबरा जाते हैं कि ये बिल्कुल भी ठीक नहीं हुआ। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर इतना ही। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना, इस चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर देना ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ।